आपके जीवन में और मेरे जीवन में हर मसी जब परमेश्वर में आता है जब परमेश्वर का बन जाता है फिर भी उसके मन में चिंताएं रहती है एक असमज़स का भाव रहता है कभी-कभी संधे आता है कभी-कभी हम अपने आपको आजमाईश में घिरा हुआ पाते है रेज़ लौट हर मसी मैं देखता हूँ कि चिंताएं निराशाएं यह नहीं कि हमारे साथ रहती हैं हमेशा जब कि मसीहत एक ऐसा अधिकार है मसीहत एक ऐसा आशीश है वर्दान है जिसमें निराशाओं का और चिंताओं का कोई है नहीं उसका कोई स्थान नहीं है ना निराशाएं ना चिंताएं क्योंकि ईशो मसी कुरूस पर मरा और उसने हमारी चिंताओं को हमारी निराशाओं को अपने उपर ले लिया है लेकिन फिर भी ये होती है उसके लिए हम अपनी प्रात्राओं को चेंज करते हैं हम सोचते हैं कि हम प्रात्राओं तो सही कर रहे हैं हम प्रात्राओं सुबह करते हैं हम शाम को करने लगते हैं हम बाइबल तो सही पढ़ रहे हैं कई बार हमारे मन में सवाल आते हैं, कि हम सही तरीके से जी रहे हैं कि ने जी रहे हैं? आज मैं आपको उन बातों से अवगत कर रहा हूंगा, जो वाकई परमेश्वर की इच्छा के अनुसार है. इस बात को आप ध्यान में लखें कि परमेश्वर ने हमें चुना है, बाइबल कहती है, और उसने हमें शुद्ध किया है, उसने हमें पुवित्र किया है, और क्यों किया है? ताकि हम उसके योग्य बन जाएं, उसने हमें अपने योग्य बनाया, हमारी आत्मा को जिंदा करके हमारे मन को नया करकर अपनी आत्मा हमारे अंदर इंदर डाल कर उसने हमें अपने योग यह बनाया है ताकि हम उसकी वानी को सुनकर उसके अनुसार काम करें आलेलीगा, प्रेस आलोड तो परमेश्ट क्या चाहता है यह हम हर बाद बात करतें कि परमेश् union क्या चाहता है आज में आपके सामने जो वचंब पेश करने वाला हूँ आज जुम्हें जो आपके सामने वचंब लेकर आया हूँ उसमें एक सच्चाई भी है और चेतावनी भी है It's a lot और मैं विश्वास करता हूँ कि अगर आपके आज आप इस वशन को समझे से लेंगे अगर आप समझ लेंगे कि परमेश्वर क्या चाहता है और मैं किस तरीके से जीवन को बिताना चाहिए मैं आपको सच कह रहा हूँ आपकी परिशानियां, आपकी निराशाएं, आपकी चिंताएं आपके जीवन से चूम अंतर हो जाएगे चूम अंतर हो जाएगे जिसने आप ने यह समझ लिया परमेश्वर की उपस्थिती और परमेश्वर का आशीश हमारे साथ है हमारे साथ है क्योंकि परमेश्वर ने हमको चुना है परमेशन ने हमको चुना है परमेशन ने हमको अपना बनाया है ये भी कुछ सचा ही है लेकिन परमेशन ही चाहता है कि हम कैसी चाल चलें परमेशन ही चाहता है कि हम किस तरीके से जीवन को बिताएं इर्मिया 48 का दस इर्मिया 48 का दस हाल एलिया इर्मिया 48 का दस क्या कहता है शापित है वो जो यहवा का काम धिलाई से करता है शापित है वो जो यहवा का काम आलस से से करता है भी हम तो समझते थे कि यहवा ने हमको चुना है और हमको नया बनाया है ताकि हम आशीश हो गें हम तो समझते थे कि यहवा ने हमको अपना पुत्र बनाया, पुत्री बनाई है ताकि हम यहाँ पर सुख भोगे लोग इसलिए आ रहे हैं, कलीसिया आप बब्तिस्मा इसलिए लेते ताकि आपकी नौकरी अच्छी हो जाए आपके जीवन में जो हर्चने हैं, जो आपका कर्जी है वो निकल जाएं, हम यह समझते हैं, बब्तिस्मा लेते हुए यहाँ क्या कहता है शापित हो है वो मनिश्ये जो यहवा का काम आलस से करता है धिलाई से करता है, इसका मतलब परमेशन हमको कुसके लिए चुना है? काम करने के लिए हलो, यह आपके लिए बड़ा अचंबित बात होगी कि परमेशन हमको काम करने के लिए चुना है? जी हाँ परमेशन ने आपको काम करने के लिए चुना है और हम वो ही काम नहीं करते हैं हम क्या करते हैं? हम क्यों आते हैं इश्यू मसी में? हम इशु मसी में आकर संसार का आशीश पाना चाहते है कि हम इशु मसी में आ गए हमारी अच्छी नौकरी लग जाए हम इशु मसी में आ गए हमारा धंसंबती बढ़ जाए हम इशु मसी में आ गए हमारे बच्ची अच्छी दरा पढ़ाई करने लगे हम इशु मसी में इसलिए आते हमें बिमारियों से चंगाई मिल जाए यहोवा की ये वानी है यहोवा के मुख से निकला हुआ शब्द है वो कहता है जिस बच्चे को मैंने चुना है जिस बच्ची को मैंने चुना है वो उसके लिए कहता है शापित है वो जो मेरा काम यहवा का काम धिलाई से यानि के आलस से करता है, करता तो है आलस से आलस से करता है देखिए, जैसे ही आपने आशीश पाया है, जैसे ही आप इशू मसी में आए, बबतिस्मा लिया, आप इशू मसी ने, मैं अपने आपको समर्पित किया पश्टाताब किया परमेश्र का आशीश परमेश्र की किर्पा पवेश्र की पवित्रता उसकी धार्मिक्ता आपकी बन गई परमेश्र के सारे आशीश आपको मिल गए लिखा हुआ है हालेलिया सारे आशीश मिल गए अब यहां पर श्रापीद इंसान क्यों कहा गया है क चुकि वो आशीश जो परमेशने आपके लिए रखे हुए हैं, आपके काम ना करने से, या आपके काम आलस के अनुसार करने से, आप उन आशीशों को नहीं पाबाते हैं। इसलिए बहुत बहुत से बहुत से ऐसे मसी हैं जो भूके मर रहे हैं बहुत से ऐसे मसी हैं जो चिंते थे दुखी हैं ये शाया पांच का तेरा पड़ी है बहुत से ऐसे मसी हैं आप समझ नहीं रहे हैं कि परमिश्र क्या चाहता है हमारा जीवन अपना नहीं है, मैं आपको पचास वरा बोल चुका हूँ हम मसी के मंदिर हैं, हम परमेशर के मंदिर हैं, उसकी आत्मा हम मेवास करती है लेकिन हम अपने नहीं है, पहला करुंतियन छेका उन्निस में साफ साफ लिखा हुआ है ये कलीसिया क्यों खुली है, कलीसिया को परमेशर ने क्यों खुला है ताकि इसमें आप परमेशर का ज्यान प्राप्त कर सकें, वो परमेशर की योज़नाओं को समझ सकें ताकि आप उस आशीश को प्राप्त करें जो परमेशर ने आप मिले रखी है लेकिन वो कम मिलेंगी जब आप उसके अनुसार चलेंगे इसलिए अज्ञानता के कारण मेरी प्रजा बंधवाई में जाती है और आगे उसके प्रतिष्चित पुरुष भूके मरते और साधारा लोग प्यास से व्यकुल होते है समझें आप? प्रतिष्चित लोग, चूने हुए लोग जिनको उसने ली parameter बनाया, जिनको उसने पास्टर बनाया, जिनको ministries दीए है क्या लिखा हुआ है? कि मेरे प्रतिश्चित लोग भूके मरते है कली से आई नहीं चल रही है अच्छे अच्छे पास्टरों की बहुत बुरी हाला था मैं जानता हूँ अच्छे अच्छे लीडर्स बहुत चिंतित अपना घर कैसे चला है ये प्राब्लम में हैं वो लोग चाराजार पांसो पचाराजार पांसार में वो करते हैं गुजारा करते हैं क्यों क्यों कि परमेश्वर के लिए काम नहीं करते आप अपने लिए काम कर रहे आप परमेश्वर के लिए काम नहीं कर रहे श्रापित है वो जो यहुवा का काम आलस्य से करता है अरे भाईया प्रात्रा करनी है अभी समय नहीं मिला सुबह लेट होगा अभी शांको करेंगे प्रात्रा नहीं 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 अभी आदा गंटा प्रात्रा करने के लिए पास्टर ने बुला था आदा गंटा समय नहीं है भाईया खाना भी बनाना है बच्चे भी है और बाइबल का एक चप्टर पर लिया ना बहुत हो गया क्या पढ़ा आपक ने वो तो यहाथ नहीं है लेकिन पढ़ा था क्या मतलब हो इसका क्योंकि आपने पढ़ा था अपनी ड्यूटी ने बाती आलस से क्योंकि आप जो काम की भूक नहीं है आपके अंदर आपके अंदर भूक कौन सी है मुझे अपने डूटी पर टाइम से पहुँशने है भी आप नौ बजे का टाइम है पॉननों हो जाए बस नहीं काता पॉनना नहीं पहुँचोंके पहार कड़ जाएगी एक दिन का उकड़ जाएगा आदी तनका कड़ जाएगी बरसात हो रही हा कोई बात नहीं छाता नहीं हम दूसरे का छाता लें गे हम जाएंगे हरे नौकरी यह वाई परभू का क्या है सुबह नहीं करेंगे, शाम को कर लेंगे, शाम को नहीं करेंगे, कल कर लेंगे, पास्टर से बोल देंगे, आते जाते कर लेंगे, प्रभू का ही काम है ना, बचन क्या कह रहा है, आप आशीश पाने के बाद, शिराप में जा रहे हैं, कहां जा रहे हैं आप कहां जा रहे हैं आप शिराप में जा रहे हैं शिरापित है वो जो यहोवा का काम आलस से करता है आलस एक पाप है आलस एक पाप है शिरापित है वो इंसान पर मेश्र कहता है इसलिए जब हम मांगते हैं तो मांगने की जो हमारी प्रासरा है वो पूरी नहीं होती है यहना 15-16 देखी आप आज मैं इस वचन को आपको समझाऊँगा कि यहना 15-16 है क्या आज के वचन हो सकता आपको तीखे लगें आज के वच्छन हो सकता आपके दिल में छेद करें हो सकता आपको मेरी बाते बुरी लगे लेकिन लगे तो लगे लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरी बहन मेरा भाई आशीश पाए श्राप से मुक्त हो मेरा बच्चा चिंता से मुक्त हो तुमने मुझे नहीं चुना, मैंने तुम्हें चुना है, पढ़िए बेटा तुमने मुझे नहीं चुना, परन्तु मैंने तुम्हें चुना है ध्यान से पढ़िए, ये शब को बहुचा लगता है सबको कि परमिश्यन हमको चुना है बाद अच्छा लगता है, यह सुन कर बड़ा अच्छा लगता है, आगे पढ़िये ध्यान दीजे इस वचन को तुमने मुझे नहीं चुना, परंत मैने तुम्हें चुना है, और तुम्हें नियुक्त किया कि तुम जाकर फल लाओ, और तुम्हारा फल बना रहे कि तुम मेरे नाम से जो कुछ पिता से मांगो, वह तुम्हें दे तुमने मुझे नहीं चुना, परमेश्व कहता है, तुमने मुझे नहीं चुना, मैंने तुम्हें चुना है किसके लिए चुना है और चुना ही नहीं है चुनकर न्युक्त किया है आपको आपको किसी कंपणी में जाते हैं आपको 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 आपक तुम्हें चुना मैंने तुम्हें चुना है और चुनकर नियुक्त किया है पॉइंट किया है ताकि तुम जाकर फल लाओ जाओ और फल लाओ कहां जाओ संसार में जाओ अपनी नोखरी में जाओ परमेश्वर के काम में जाओ और फल लाओ दुवारा पढ़िए यहीं से और तुम्हें नियुक्त किया कि तुम जाकर फल लाओ और तुम्हारा फल बना रहे जाकर तुम फल लाओ और तुम्हारा फल बना रहे तुम्हारा फल क्या है जान दीजे अगर आप किसी को सुसो मचाओ सुनाएंगे अगर आप परमिश्र का काम करेंगे अगर आप किसी को परमिश्र का फल देंगे प्रेस अलॉट आपका फल वो कहता है तुम जाओ और जाकर फल लाओ ताकि तुम्हारा फल बना रहे बना रहे सदा रहे नहीं एक बार मिला है नहीं आपके फल रोज बनेंगे आपको अपने फल रोज बनाने है और आपका फल क्या है कि मेरे नाम से जो कुछ पिता से मांगोगे तुम्हें मिलेगा ये है हमारा फल हम इस मचन को समझते हैं और बहुत से पाछ़ समझाते कि मैं पर्मिश्र का काम नहीं करूँगा मैं पर्मिश्र की संगती मेंने रहुँगा और जो मागूगा मुझे मिल ज painter आपका सोचना वहने गलत है गलत है आपका सोचना मेरा फल मुझे नियुक्त किया है ताकि मैं फल लाओं और मेरा फल बना रहे मेरा फल क्या है वो अधिकार मेरा फल क्या है वो संबंद मेरा अधिकार मेरा फल क्या है कि परमेश्वर से इश्व मसी के नाम से जो भी मागूंगा मुझे मिलेगा जो भी लेकिन उसके पहले मुझे जाना है फल लाना है काम करना है प्रभु का हम समस्थे बिना काम किये यह आए चर्श में आए दशांस दिया और चले गए और सोचने हैं बस हमारा काम हो जाएगा तब भी परमेशन देता है तब भी परमेशन रिच्छाओं को पूरा करता है क्यों मस्यों के घर के बच्चों को आशीश नहीं मिल रही है क्यों मस्यों के घरों में लड़ाया हो रही है क्यों बरकत नहीं हो रही है क्योंकि मेरे भाई आप उसके अनुसार नहीं चल रहे हैं आप कौन है सेह कर्मी हैं कि पेला कुंद थीन का नौ परिये हैं हम कौन हैं परिम परिम्क देन के सह कर्मी थ्योग कि हम परमेशर के सेह कर्मी हैंält दूसरा कुरूंतियन छे का एक, आप जान लीजिए आप कौन है, सह कर्मी, साथ काम करने वाला, परमेश्वर ने आदम को बनाया और उसे धर्टी पर प्रभूता दी, उसे क्या बोला, ये अदम की वाइटिक है, तुझे इसके देखबाल करनी है, उसके बाद तो सारे फल का सकता है, उसको काम दिया है, धर्टी की प्रभूता तेरे पास है, तुझे समाननी और मुझे जवाब देना है, रेस देलोड, आप नहीं जानते आप कौन है, आप नहीं जानते, आप उसकी कीमत को नहीं समझ रहे हैं, आप नहीं जान रहे हैं कि परमेशन नहीं आपको चुनाएं, आप सुचिए, कितने आपके परिवार में कितने लोग हैं, चाचा, मामा, ताओ, अगर सब मिलाएं, सब अगर मिलाएं, आपके घर में, तो कितने लोग होंगे, कम से कम सो होंगे, चाचा मामा ताओ सौ जेट सो तो होंगे हरे घर में होंगे कि नहीं होंगे हाँ के ना रेस अलोट और अपने दोस्तों को मिला लीजिए आप कम से कम हजार लोग को आप जानतें कि नहीं जानतें हजार लोगों में से आप को चुना है आप समझ रहे हैं हाजार लोगों में से आप नहीं जानते आज मेरे परिवार में हजारों लोग हैं हजारों मेरे जिशुदारें दोस्ट सब को मिलाओं तो मुझे सिर्फ चुना है लेकिन आप तीमत नहीं समझ रहे परमेशा ने आपकी आत्मा को जिंदा कि आपके मन को नया किया ताकि आप उसकी आवाज को सुन सके आप सुनना नहीं चाहते नहीं आप सुनना नहीं चाहते अपने बास की सुनना चाहते अपने परोसी की आवाज सुनना चाहते प्रभू की आवाज सुनना नहीं चाहते बस खाने को मिल रहा है मेरे भाई, आप और मैं परमेश्वर के सह कर्मी है, पढ़िये दूसरा कॉइंते 6 का एक हम जो परमेश्वर के सह कर्मी है ये भी समझाते हैं कि उसका अनुग्र जो तुम पर हुआ उसे व्यर्त न जाने दो हम जो उसके सहकर्मी हैं ये भी समझाते हैं कि परमेश्वर का अनुग्र है जो तुम पर हुआ व्यर्थ ना रहने दो उसने हमें सहकर्मी बनाया है वो धर्ती पर अकेले काम नहीं कर सकता है परमेश्वर को धर्ती पर काम करने के लिए हमारी जरूरत है क्योंकि हम धर्टी पर जन्में है जो धर्टी पर जन्ता है धर्टी पर काम करने का अधिकार उसका है इसलिए इशू धर्टी पर जन्मा आप नहीं समझ रहे हैं परमेश्वर आपको सहकर्मी क्यों बना रहा है क्योंकि परमेश्वर आपके द्वारा काम करना चाहता है आप नहीं जानते हैं कि आपकी कीमत परमेश्वर की नजरों में क्या है परमेश्वर की नजरों में आपकी बहुत कीमत है उसने अपने प्णिते प्धुत का बलिदान दे दिया लेकिन आपकी नज़ों में परमेश्जिय की कीमत सिर्फ आशीश और 10 हजार और 15 हजार और 20 हजार रपे की नौकरी यह कुछ नहीं है कुछ नहीं है आपके नज़ों में उसकी कीमत बस वो कहता है उस अनुग्रहे को व्यर्थ मत रहने दो व्यर्थ में मत जाने दो वो हाथ जोड़ता है आपसे पॉलोस इसलिए ये शाया पांच का तेरा क्या कहता है कि मेरी परजा अज्यानता की वज़े से बंधनों में है और उसके प्रतिष्टित लोग भूके मर रहे है क्योंकि अज्यानता है आज भी आप चिंतित हैं मेरी दोटी कहां से मिलेगी मेरा कपड़ा कहां से मिलेगा मेरी नौकरी छूड़ की तो कौन देगा आज भी आप परमेश्वर पर डिपेंड नहीं है मुझे समालने वाला मेरा पिता है मेरा परमेश्वर मेरा समालने वाला है मेरा हीश्व मेरा समालने वाला है अगर वो अपने एक लोटे पुत्र को मेरे लिए दे सकता है तो क्या वो मुझे रोटी नहीं दे सकता है क्या वो मुझे आशीश नहीं से सकता है मुझे कपड़ा नहीं दे सकता वो अपने एक लोटे पुत्र का उसने मेरे और आप के लिए बलिदान कर दिया मेरे बाई, मेरी बहन इसको हमें समझेना जरूरी है और याद रखना जरूरी है ताकि हमारा फल बना रहे और हमारा फल क्या है कि हम इसमसी के नाम से जो मांगेंगे हमको मिलेगा जो मांगेंगे आप का छोटा सा आलस से आपकी छोटी सी धिलाई आपको कितने बड़े आशीश से दूर रख रही है आपका आलस आपकी धिलाई आपको उस वर्दान से दूर रख रही है वो वर्दान, वो अधिकार कि मैं इश्यू के नाम से जो मांगूंगी मुझे मिलेगा आपका अलस आपका अलस आपको दूर रख रहा है क्योंकि हम परमेश्यू के काम में धिलाई करते हैं और सब कामों में नहीं धिलाई परमेश्यू के काम करने में दशांस देने में धिलाई करते हैं आज मिला अगले हफते देंगे अरे अगले हफते तो लो यार अगले मेने दे देंगे आप क्या समस्य हैं आप अपनी आशीशों को काट रहे हैं आप परमिश्ट का कुछ नहीं बिगाड़े हैं आप अपना नुक्सान कर रहे हैं प्रेस अलॉड आप अगर काम नहीं करेंगे परमिश्व दूसरों को चुटेंगा इश्व बोलते हैं ना उनको फरीसियों को कि अगर यह चुप हो गए तो पत्थर बोल उठेंगे आपको पता है मेरा पता पत्थरों से सुसमाचार दिलवा सकता है वो परमेश्वर है उसके लिए कुछ भी असंबव नहीं है इसलिए अगर हम उसके साथ काम कर रहे हैं तो इसमें हमारी भलाई है मेरे भाई मेरी बहन श्रापित है वो जो यहवा का काम आलस से करता है सुचिए हम किसके लिए आये थे उस श्राप से मुक्त होकर कि हम इश्व मसी में आएंगे पवित्र होंगे श्रापों से मुक्त होंगे प्रेज अलौट इसलिए आये थे हम किसके लिए आये थे हम ताकि हम श्रापों से मुक्त हो जाएंगे प्रेस अलोट और इश्यू ने हमें श्रापों से मुक्त किया लेकिन जब परमेश्वार के काम में हम धिलाई अपनाएंगे अपना धंदा अमारे लिए पहले संडे है धंदा आगया छोड़ो चर्च यार छोड़िए घर में बैटिए आप देखिएगा आप देखिए कर्दों से आप निकल नहीं पाएंगे कभी इस से मांगो कभी उस से मांगो कभी इस से मांगो कभी इसको बेफ को बनाओ शलता रहेगा और आप कहेंगे साब कि प्रभू काम नहीं कर रहा है प्रभू तो खाली बैटा है ना अरे प्रभू ने आपको नया जीवन दे दिया कम है क्या उसके बाद भी आपकी आखें नहीं खुलती हैं क्या परमेश्वर के अनुसार जिनली की बिताएं फिर भी आप जाते हैं कि परमेश्वर हर बार हर मोड़ पर आप इशू मसीगों मारते हैं परमेश्वर की गलती नहीं है परमेश्वर की गलती आठ महीने परमेश्वर ने बता दिया आप लोग घर में थे ना कि रोटी नहीं दिया आपको परमेश्वर ने कि खाना नहीं दिया परमेश्वर ने आपको कौसा काम कर लिया आप ने जान की हिफाज़त दी लोगों को बचाया जो मरने वाले थे उनको जिन्दा किया प्रेस अलोड लेकिन हम नहीं समझ रहे मैं अभी भी बता रहा हूँ आपको परमेश्वर्ट बहुत पर्टिकुलर है पहला राजा सत्रा दो और तीन देखी आप जानी है börjarए है अपने पिता को कि वो कौन है अगर हम उसके संग्त काम करेंगे अगर हम उसके काम में चुस्ती रखेंगे तो क्या होगा देखेए इलिया नाम का एक आदब इलिया एक जिबी हुआ है याद है आपको कितनों को यादा है ऐलिया जब राजा आहाब इस्राईल का राजा था और राजा आहाब जो था ना इतना करूड था इतना करूड था कि उस ने उस समय कम से कम सो नबीओं को मरवा दिया था तलवार चलवादी थी परमेशर की सारी वेदियों को नश्र कर दिया था राजा आहाब इस्राइल का राजा उसके सामने कोई जाता नहीं था था सौ नभी जो परमेशर के धर्टी पर सेवा कर रहे थे परमेशर के थे उनको मौत के घाट उतार दिया था राजा आहाब ने अब परमेशर उसके सामने अपने दूद को भेजता है कौँ सा दूद जिस सरीके से मैं और आप है मैं और आप है अगर आप मेंसे किसी को कहेगा जाओ राजा आपके पास जाओ जो सो नभीयों को मार चुका आप जाएंगे आपके जाओ चर्च नहीं आना मुझे नहीं चाहिए पास्तर हमें कुछ नहीं चाहिए कहाँ भेज रहे हैं आप वहाँ पर एलिया गया कौन गया है एलिया गया और एलिया ने परमेशर की वाणी बोली क्या बोला सतरक पढ़िये तिस भी एलियाग जो किलाद के परदीशों में था उसने आप से कहा इस्राइल का परमेशन ये हुआ जिसके सम्मुख में उपसित रहता हूँ उसके जीवन को शपत इन वर्षों में मेरे भी ना कहे न तो मह बरसेगा और न ओस पड़ेगी एलियाग ने बता है कि उस परमेशन के सामने मैं रहता हूँ और मैं एक नभी हूँ तुने उन सो नभीयों को मारा है ना मैं एक नभी बोल रहा हूँ परमेशन नहीं बोल रहा है मैं बोल रहा हूँ जब तक मैं नहीं चाहूंगा तेरे राज्ज में बारिश नहीं होगी मैं बोल रहा हूँ तो सारे तिन वर्षा नहीं होगी अगर परमेशर उतर आ गया तो तेरा क्या होगा वो ऐलान करके आया परमेशर की वानी बोलकर आया आहाप के सामने उसके राजमहल में साले सैदिक थे सारा दर्वार लगा हुआ था जिन्होंने सो लोगों को सो नभीयों को घाट उताना था मौत के वहाँ पर एलिया बोलकर आया अब देखिए परमेशर क्या करता है कैसे समालता है ध्यान दीजे जब आप परमेशर काम करते हैं परमेशर कैसे आपके साथ रहता है पर यह बेटा दूसरा वचन तब यहुवा का वचन उसके पास पहुँचा यहां से चल कर पुर्व की और जा और करित नामक नाले में जो यरदन के पुर्व में है चिप जा परमेशर कि यह बोलके जाएगा रियक्शन होगा राजा आप गुसे में आएगा जैस्पिल गुसे में आएगी इसके लिए वो क्या बोल रहा है अपने बच्चे को यह लिए को क्या बोल रहा है कि यहां से चल कर आप देखिए ध्यान दीजिए उसने यह नहीं का यहां से निकल कर छुप जा वो यह नहीं बोल रहा है वो परमेश्वर है वो आप से बहुत प्यार करता है वो बहुत ही बहुत ही एक एक चीज आपके जीवन में आपको इस पस्ट बताना चाहता है वो क्या कहता है यहां से चल कर पूरब दिशा में जा पूरब की और मुख करके करीट नाले में जो यर्दन के सामने है छिपजा हलो आप समझ रहें जब परमेशर आपके साथ है न तो आपको बताएगा कि आपको किस रोट पे जाना है आपको किस आफिस में जाना है आपको किस आदमी से मिलना है आपको कैसे मिलना है कहां काम मिलेगा वो सब बताएगा आपको वो सब बताएगा आपको कहां क्या करना है जब परमेश्यर आपके सामने है पूरब की दिशा में जा जो नियर्दन के सामने करीत नाला है वहां पर छुप क्यों? क्योंकि परमेश्यर के मुख की वानी राजा आहाद के सामने एलिया बोल कर आया था उसने अलस नहीं किया बोलने में कि आज नहीं परमिशर कर बोलेंगे राज महल में नहीं जाएंगे बोलने के लिए परमिशर सर नहीं नहीं वो कहीं अकिला ख़ड़ाओगा तो वहाँ जाकर मैं शुप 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 से बोलकर आज़ोंगा भागोंगा वो राजा है महल में जा प्रेस अलोड और जब उसने बोला तो बताया आगे उसी नाले का पानी तु पिया कर और मैंने कवों को आग्या दी है कि वे तुझे वहाँ खिलाए उसी नाले का पानी और तुझे करना क्या है जब आप परमिश्र के साथ होते हैं जब आप परमिश्र के आग्या पर चलते हैं जब आलस के साथ रहें चुढ़ी के साथ पर मिश्रक्र काम करते हैं तो वह बताता है कि तुझे रोस क्या करना है तुझे कैसे खाना मिलेगा तुझे कहां से भोजन मिलेगा से कहां से खाना आएगा कहां से कववों को आग्या दी है कि मैं तुझे रोटिया देंगे अलो, प्रेस अलोट आप जानते हैं आपका पिता एक एक चीज बोता रहा है वो यह निकि एलिया जो बोलकर आया था उसे पता है उसे क्या जाना है कौन आ रहा है कववा आ रहा है लेकर यह उससे पता है, यह नहीं बोला पर्मेशन तुझे खाना मिल लिए आएगा, मैं भेजूँगा, किसी ना किसी की हातों भेजूँगा, पर्मेशन मनुश्य नहीं है, जो आज देता है, कोई ना कोई तो आपके लिए आएगा, पाश्यर आप बैठिये, आपकी जुरूद मै मैं हूँ, मैं हूँ, मैं हूँ. वो पर्मेशन हुर है. किसके हातों भेजूँगा, क्या भेजूँगा, कब भेजूँगा, He knows. रेस अ लोड़? कि वहाँ पर तुझा रहां। मने कवं को आग्या दी है, कि वह तुझे वहाँ खिलाएं। एलिया को बताने से पहले कवों को आग्या दे चुका है इसलिए वो कहता है कल की चिंता मत कर कल जो आने वाला है ना वो अपनी चिंता अपने आप करेगा तू सिर्फ मेरी धार्मिक्ता पर चल तू सिर्फ मेरी धार्मिक्ता पर चल तू सिर्फ मेरा काम कर तू सिरफ मेरी वानी सुन क्योंकि तू मेरा सह कर्मी है इस धर्ती पर कैसे काम करेगा मुझे बताईए परमेशन परमेशन का राज़क कैसे बढ़ेगा क्यों हमारा जीवन में आशीश नहीं आ पा रही है चुने हुए तो है हम हम अंगी कार करते के हम चुने हुए लेकिन हम परमेशन की आवाज सुनने के लिए तयार नहीं है हम परमेशन काम करने के लिए तयार नहीं है नहीं है हम अपने सामराज़े में लगे हुए अपने सामराज़े को बढ़ाने के लिए ही हम लगे हुए Praise the Lord इसका पहला का 19 मां 5 और 8 देखी आप इसी का पहला राजा 19, 5 और 8 पहला राजा 19, 5 और 8 5 से 8 मैं आपको क्या बताना चाहता हूँ मेरी भेन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब आप परमेश्वर का काम करते हैं तो परमेश्वर को आपकी चिंता है आपको चिंता करने की जुरूद नहीं है एलिय ने पूछा कि परमेश्वर मैं जाता हूँ करीट नाले में आप खाना कहां से आएगा पानी कहां से प्यूँगा पूछा उसने परमेश्वर ने बताया आप की चिंता उसको आप से ज़्यादा है आप अगर उसके काम में तलीन है ना मेरे भाई तो आपके बच्चों की देखरे का जिमा उसका है आपकी रोटी का जिमा उसका है आपको चिंता करने की शरूरत नहीं है हाँ, काम करना है अगर परमिशन आपके साथ है तो अंदकार की शक्तियां आपके पास नहीं आएंगी इसके बाद भी क्या हुआ है कि जजबल ने बीच में बहुत कुछ हुआ एलिया ने किया सुर्ख से आग उदरी और जजबल ने जो कि उसकी बीवी थी आहाब की बीवी क्योंकि एलिया ने तक्रीमाद साड़े आठ सो जो प्रोही थे जो चुने वे थे बाल देता और अशेरा के दूद थे उनको मार दिया जजबल जो कि राजा आहाब की पत्नी थी उसने अलान किया कि मैं कल तक तुझे मार दूँगी और डर गया एलिया और डर कर एक गुफा में आ गया देखिए अब परमिश्र क्या करता गुफा में लेटा हुआ है अललिया परमिश्र का चुनावा बंदा पांस से आथमा बुझ जाओ के पेड तले लेट कर सो गया और देखो एक दूद ने उसे चूकर कहा उठकर खा उठकर खा कहां से आया दूद हलो कहां से आया दूद स्वर्ग से किस के पास आया एलिया के पास कहां एक गुफा में आप कहतें कि मैं जंगल में हूँ कहां परमिश्र का आशीश आएगा परमिश्र के भै में जिन्दगी गुजारिए परमिश्र के काम में अपने आपको लगाईए उसका स्वर्ध दूद आपकी सेवा करेगा दूद ने आकर उससे चूकर कहा उठकर खा एक पिताब जैसे एक माँ अपने बच्चे के लिए चड़पती है मेरा बच्चा मेरा बच्चा भूका है प्रेस अलौट अभी हमारे भाई जै की बजाते हुए उनके हाथ कड़ गया ये माँ है कुछ ऐसी पटा लगा कि किचन में गई उसने कुछ किया और लगा दिया कि मेरे बच्चे को खून निकल रहा है बच्चे ने नहीं का कि मम मेरा खून निकल रहा है कहा उसने नहीं सुना कि मेरे बच्चे का खून निकल रहा है, वो गई और उसने कुछ कूटा और लगा दिये तक कि बच्चे का खून बंद हो जाए, एलिया ने नहीं कहा कि पिता मुझे कुछ चाहिए, सुर्दूत आया, छुआ उठ, खा बेटा खा, आगे बढ़िये, उसने दृष्टी करके क्या देखा कि मेरे सिरहाने पत्रों पर पकी हुई एक रोटी और एक सुराई पानी रखा है, तब उसने खाया और पिया और फिर लेट गया, तब उसने दिश्ची करके देखा कि क्या है मेरे सिरहाने पत्थरों बड़ पकी हुई एक रोटी हलो हलो ध्यान दीजे पकी हुई रोटी आपको पकाने की जरूत नहीं है आपको मेहनत करने की जरूत नहीं है परमेशन ने आपको आटा नहीं दिया आपको ग्यहूं नहीं द रहे हैं बनी बनाई चीज पकी रोटी और एक सुराही का पानी आप देखिए उस पिता को पकी हुई रोटी भेजी उसने कच्ची रोटी नहीं भेजी उसे ये नहीं का कि देख गुफा के बार गहुं की पाले लगी हुई है जाके तोड और पका ले अपने रोटी खार वो भी बोल सकता था जो प्रेसलोट इस रडूद आया रोग्स चुआ खाले पकी हुई रोटी और आगे क्या है दूसरी बार यह वा का दूद आया और उसे चू कर कहा उठकर खा क्योंकि तुझे बहुत लंबी यात्रा करनी है जो लौट क्यों खिला या उसने क्योंकि परमेश्वर का काम उसे करना है परमेश्वर ने दूद को दूसरी रोटी लेकर भेजा क्यों खा ताकि तुझे में ताकत आए ताकि तुझे और काम करना है परमेश्वर ने हमको चुना है हमको आशीश दिया है नौकरी दिया है सब कुछ दिया है क्यों दिया है ताकि हम उस आशीश को पाएं और तयार हो जाए परमिशन के लिए कि हमें परमिशन का काम करना है परमिशन आशिश क्यों दे रहा है ताकि आप तयार रहें उस उसका काम करने के लिए उसकी आवाज सुनने के लिए हमाशीश पाकर अपना ही काम करते हैं हमाशीश पाकर अपने ही संसार को बना रहे है इसी लिए चंता होती है इसी लिए मस्की जो है वो दुख में रहता है इसी लिए उसमें लिखा है कि मेरी जो प्रजा है वो बंधन में रहती है और जो प्रतिश्चित लोग है वो भूके मरते हैं भूके मसी के लोग भूके मर रहे हैं विश्वासी लोग भूके मर रहे हैं क्यों तो कि आप आशीष पाने के बाद उसका काम नहीं कर रहे हैं आशीष पाने के बाद अपना ही काम कर रहे हैं मेरी नौकडी मेरा घर मेरा किराया मेरा करजा मेरे बच्चे अरे वो तो पहले भी था भाई या प्रभू में हम आए हैं हमें नया जीवन परमिशन ने दिया है नया जीवन परमिशन ने दिया है क्यों दिया है इस चीज़ को समझता है मेरे भाई मेरी बहन बहुत सरूरी है जब तक हम इस चीज़ को नहीं समझेंगे हम प्रॉपर तरीके से परमिशन के हो नहीं पाएंगे हो नहीं पाएंगे हम परमिश्र के प्रॉपर तरीके से हमें अपनी बुद्धी का साहरा नहीं लेना इसलिए रोमियो भारत का तीन पढ़िए रोमियो भारत का तीन मैं आज जा आपको समझा रहा हूं मैं आपको सच कह रहा हूं ये वचन अगर आप सच्चाई से ग्रहन करेंगे और इसके अनुसार चलेंगे सबसे बाइतों हो आप सुनते हैं आप इस जीवन में महसूस करें हर दिन हर पल हर दिन हर पल आप सुचिए कि परमेश्वन ने आपको नया जीवन दिया है वो जीवन जो हर एक को नहीं मिलता है नया जीवन परमेश्वन ने आपको दिया है आपकी आत्मा को जिन्दा किया है अपनी आत्मा आप में डाली है ताकि आप उसकी इच्छा को उसकी योजनाओं को समझ सके और उसके अनुसार चल सके मसीहत अपना जीवन जीना नहीं है मसीहत उसका जीवन जीना है जो हमारे अंदर है हलो अभी मेरे अंदर किसका जीवन है किसका जीवन है आपके अंदर किसका जीवन है आपके अंदर ईशू मसी का प्रेस अलोट इसलिए गलतियों दो का बीस का करता है देखें पॉलुस क्या बोलता है पॉलुस क्या बोलता है दो का बीस गलत के दो का बीस गैलेशियन दो का बीस मैं मसी के साथ कुरुस पर चड़ाया गया हूँ अब मैं जीवित न रहा पर मसी मुझ में जीवित है और मैं शरीर में अब जो जीवित हूँ तो केवल उस विश्वास से जीवित हूँ जो परमेशुर की पुत्र पर है जिसने मुझ से प्रेम किया और मेरे लिए अपने आपको दे दिया There's a lot क्या गोलता है पॉलस मैं जीवित रही है मसी मुझ में जीवित है और जो मसी मुझ में जीवित है तो इसलिए मुझे उसकी अनुसार चलना है मुझे उसकी अनुसार जीना है आप समझे रहें के नहीं समझे रहें आपकी शादी एक आदमी से होती है उसका अलग काम है अगर आप शादी के बाद आपका आदमी है उसके अनुसार नहीं चलेंगे आप अपना काम करते रहेंगे आदमी के काम में दिल्चस्पनी लेंगे आदमी जैसा कहता वैसा नहीं चलेंगे कि आपकी गरस्टी चल पाएगी आपकी गरस्टी आपको आदमी रखेगा आपको रखेगा चाया कितनी निहायत खुबसूरत क्यों नहीं हो इसी तरीके से मेरी बेहन हमारी शादी हुई है इश्यू से वो हमारा दूला है आप समझिए कि हमारा जीवन हमारा नहीं है हमारा जीवन उसका है इस चीज़ को आप अपने दिमाग में बठा बिसा लीजिए अगर मेरे भाई मेरे बहन आप इस चीज़ को नहीं समझेंगे न आप चिंताओं से मुक्त नहीं होगे चिंताओं हमेशा आपको घेर लेंगे समस्याएं आती रहेंगे प्रात्रा करिए फिर प्रात्रा करेंगे जाएंगे परमेशर है आप उस अधिकार को उस फल को आप यूज नहीं कर पाएंगे वो फल वो अधिकार वो वर्दान का यूज नहीं कर पाएंगे आप कि मैं जो मांगूं की मुझे मिलेगा पत्रस यहन्ना यूस करते थे उस वर्दान का जो मांगते थे परमेशर यह मुर्दा होगा इसको ठीक कर दी थे ओके ठीक होगा क्यों? क्योंकि वो फल उनके पास था वो फल उनमें बना रहता था उस फल को अपने अंदर बनाने के लिए वो रोज परमेशर के सामने जीते थे खुद को मारते थे रोज मरते थे वो बोल रहा है मैं कुरूस पर रोज मरता हूँ मैं नहीं हूँ जिंदा इशू मुछ में जिंदा है रोज वो टैक कर देदे थे कि आज इशू मुझे है के नहीं है आज मुझे में इशू है के नहीं है इतना असान नहीं है बता रहा हूं मैं आपके बेहर प्रबू में रहना मैं आपको सच बता रहा हूं अगर जो मैं वचन आपको दे रहा हूं उसके अनुसार आप जीवन बिताएंगे मैं आपको चैले में आपके बच्चों का जीवन बदलेगा मैं चैलेंज करता हूँ आपके बच्चों में अगर प्रॉबलम है तो विकॉज आप उसकी वज़ाएं परमेशन नहीं है आप सही तरीके से परमेशन के साथ नहीं चल रहे हैं आप उसकी आशिशों को रोक रहे हैं अपने जीवन में, अपने बच्चों के जीवन में, शेटान काम कर रहा है आपके घर में, क्यूं? क्योंकि लिखा हुआ है, श्रापित है वो मनुश्य, जो यहावा का काम आलस इसे करता है, लिखा हुआ वचे ले, और मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरा कोई भी बहन, मेरी कोई भी भाई के घर में शराप हो, आप उस चीज़ को समझे, अन्तिम समय है, इस समय हालात अलग है, हालात अलग है, मैं बता रहा हूँ आपको, अगर आपने आपको मश्बूत नहीं किया, अगर आप मसी में मश्बूत नहीं हुए, अगर आपके अंदर क्रूस, अगर आप अपने क्रूस को उठा कर रोज सहां नहीं चलेंगे, मेरे भाई मेरी बेहन आप रहनी पाएंगे परमेशर में अंतिम समय चल रहा है अंतिम समय चल रहा है अगर आपको थोड़ा सा अंदाजा हो गया होगा तो इस बिमारी के वज़ा से आपने देख लिया होगा अंतिम समय की शकल क्या होती है अभी भी वक्त है परमेश्वर के काम को ढिलाई से नहीं आलस से नहीं प्रभू का काम है मेरा काम नहीं है रूमियो बारका तीन प्रभू का काम है इसलिए पालुस कहता है कि मैं अब जिन्दा नहीं हूं मुझ में इश्यू जिन्दा है सुचिए आप वो अपने अंदर इश्यू को देखता है यह नहीं कि उसके जीवन में जो भी काम होता होगा वो किसके नुसार करता होगा इश्यू के नुसार हलो किसके अनुसार काम करता होगा क्योंकि वो बोलता है मैं जिन्दा नहीं हो अपने में मिरे अंदर कौन जिन्दा है इशू तो यानिके वह हर सुभाय लिखने से पहले अपने इशू के द्वारा जिन्दगी को जीना जीता होगा क्योंकि मैं उस अनुग्रा के कारण जो मुझे मिला है तुम में से हर एक से कहता हूँ कि जैसा समझना चाहिए उससे बढ़कर कोई भी अपने आपको न समझे क्या कहता है क्योंकि मैं उस अनुग्रे के द्वारा जो मुझे दिया गया है तुम से प्रतेक्ष के कहता हूँ कि कोई भी अपने आपको जितना समझना चाहिए उससे ज्यादा मत समझे आगे पर जैसा परमेश्वर ने हरे को विश्वास परिनाम के अनुसार बाढ़ दिया है वैसा ही सुबुधी के साथ अपने को समझे परंदू परमेश्वर के द्वारा दिये गए विश्वास के परिमान के अनुसार ही सुबुधी से अपने आपको समझे पर जैसा परमेश्वर हरे को विश्वास परिमान के अनुसार बाड़ दिया है वैसे ही सुबुधी के साथ अपने को समझे जब आपका उध्वार हुआ, तो परमेशन ने आपको विश्वास का वर्दान दिया, जिस विश्वास के वर्दान के द्वारा आपको वो जो बुद्धी मिली है, उस बुद्धी के अनुसार आप अपने जीवन को बिताएं, जैसा आपको समझा चाहिए, वैसा मस समझे कि म कुछ हूँ, क्यान हो गया है, अरे तीस साल हो गया है, पच्चे साल हो गया है मसी में, पच्चे साल से हूँ, मैं पास्चर हूँ, मैं लीडर हूँ, मैं वर्दान लीडर हूँ, नहीं, आपको जो समझे, जितना समझना सही है, उसना मस समझे, जो परमेशन ने आपको इमान दिया है उस बुद्धी के अनुसार अपने जीवन को लेकर चलिए अपनी बुद्धी का उपयोग मत करिए अगर अपनी बुद्धी का उपयोग करेंगे तो मैं आएगा मैं मैं जानता हूँ यह वचन जानता हूँ कि भी दानता हूंवं इसन दूसरा वचीन क्या कहता इसका दूसरा पुर्स ब्हुरुनीश्ण करें इस अंसार के वप्रों न करें पृंद तुम्हारे मन के ने हो जाने से तुम्हारा चल्टनाबी बदलता जाए तुम्हारा मन कितलों का विश्वास है कि आपका मन नया हो गया है अगर आपका विश्वास है कि आपका मन नया हो चुका है तो क्या कहता है आपके मन के नय हो जाने से आगे दुवारा पढ़ो परंद तुम्हारे मन के नए हो जाने से तुम्हारा चाल चलन भी बदलता जाए तुम्हारा चाल चलन जो पहले था पहले जो आपका चाल चलन था अपने पुराने वाले मन के नुसार था पुराना जो मन था वो असाद दोके बास था वो मन कहता था ये करो, वो कहता था जूट बोलो, वो मन कहता था धोका दो, वो मन कहता था वैबिचार करो, वो मन कहता था शराब पियो, वो मन कहता था बीबी को मारो, वो मन कहता था याशी करो लेकिन अब हमें नया मन आ गिया है तो क्या कहता है अब मन के नए हो जाने की वज़ा से तुम्हारा चाल चलन भी बदले परन्तु तुम्हारे मन के नए हो जाने से तुम्हारा चाल चलन भी बदलता जाए तुम्हारा यही तो जरूरी है हमारे मन के नय हो जाने के विले से हमारा चाल चलन कैसे बदलेगा पहले जब हमारा मन था असाद्य रोग से पीडि था मन शुद्ध था तो हम संसार के अनुसार चलते थे अब मन हमारा शुद्ध हो गया है पवित्र हो गया है परमेशन ने निया कर दिया है तो हमें किसके अनुसार चलना है कोई बोलनी रहा किसके अनुसार चलना है जोर से बोली है किसके अनुसार चलना है तभी तो इस नए मन का फाइदा है अगर इस नए मन को भी हम संसार के अनुसार चलाएंगे या इस नए मन को हम संसार में लेकर जाएंगे तो नया मन का फाइदा क्या हुआ नया मन जो हमें मिला है उसका फाइदा क्या हुआ प्रेश दो लोट आपको परमेशों ने एक नया खपड़ा दिया सफेद एक नहीं पोशाग दिये उसको समालना आपको है अगर उसमें कीजड लग रहा है या आप कीजड के राश्टे में जा रहे हैं तो सफेद कपड़ा जो पुवित्र कपड़ा आपको दिया उसका मतलब क्या हुआ यह किसके हाथ में समालना किसके हाथ में उज्या बोलिए किसके हाथ में अपने मन को नए तरीके से लेकर चलना किसके हात में है, आप बहुसी बाता सुनेगे संसार में, ये काम करना है, वो काम करना है, ऐसे करो वैसे करो, दोका दो, अरे छोड़ो यार, जूट बोलना अच्छा है, दोका देना, नू, हमें नहीं चलना है, मेरा मन नहीं है, हलो आपकी शादी हुई है आपकी शादी हुई है इश्यू से होगी आपकी सहली हो पुरानी के कि चल भई चल enjoy करते हैं कहीं जाते हैं गुंगते हैं पती से पूछने क्या जरू होता है आ जाएंगे शाम तक चलते हैं गुंगते हाते पती गया है चार दिन के लिए चार दिन तेक आज़ाद है चल रही मेरी शादी होई है इन्हें पवित्र हूँ प्रेस अलॉड यह किस्व करना है यह किस्व करना है हमें करना है तबी तो हम अपने मन के नए हो जाने इसकी वज़ा से नई चाल चल पाएंगे और परमेश्वर के आशीश और उसके वर्दान को भोग पाएंगे उपयोग कर पाएंगे और फिर आप जो मांगेंगे आपको मिलेगा जो मांगेंगे मैं आपको चैलेंज करता हूँ जो मांगेंगे आपको मिलेगा मेरा परमिश्वर बहुत महान है आपकी चिंताएं कुछ भी नहीं है आप सिर्फ परमिश्वर के अनुसार उसकी आग्या के अनुसार काम करिए सिर्फ प्रात्रा करना ही परमिश्वर काम नहीं है सुबर्ट के तीन में जे हम प्रात्रा करते उसकार एक चैप्टर पढ़ते हम सो गए बास हो गई वसीयत नहीं होगा नहीं होगा नहीं होगा नहीं होगा आप चाहते हैं कि परमेश और आपके जीवन से अंदकार की शक्तियों को निकाल दे आपको नहीं पता कि अंदकार की शक्तियां आपको किस तरीके से आपके बच्चों को आप वो चीज देखनी रहें जो मैं देख रहा हूँ पता नहीं आप लोग क्यों नहीं देख रहे हैं जो प्रभू मुझे दिखा रहा है आप लोग नहीं देख रहे हैं शैतान जो है मसीहत जो मसीह के बच्चों को पूरी तरीके से खतम करने पर दुला हुआ है आप लोग समझ नहीं रहे और जब आप परमेशर के अनुसार नहीं चलते हैं तो आपका जो बल है वो खतम हो जाता है आपको जो शक्ति है खतम हो जाते हैं जो आपका वर्दान है उसमें बल नहीं रहता तो कि आप नहीं चलते हैं जब आप फल लाएंगे तो आपका फल बना रहेगा और आपका फल क्या होगा कि इश्यू के नाम से हम जो मांगेंगे हमें मिलेगा आप इश्यू मसी के नाम से मांगी है शैतान मेरे बच्चक तो उपर से निकल मांगी आप मिलेगा प्रभू आपको देगा मैं आपसे सच कह रहा हूँ आज जो मैंने आपको कहा है उसको अपने जीवन में उतार लीजिए मैं चाहता हूँ मेरी कलीशिया का हर बच्चा हर भाई बहन और जो भाई बहन देख रहे है उन्सब के लिए मैं चाहता हूँ कि आपके जीवन में परमेशर का आशीश और वो वर्दान सिद्र है कि आप जो मांगे परमेशर आपको देगे जो मांगे आपको परमेशर दे हम कामना करके अपने उपर बंधर लेकर आ रहे हैं Praise the Lord Hallelujah मैं विश्वास करता हूँ आज का बचान आपको अच्छा लगा होगा मैं विश्वास करता हूँ और मैं प्रात्रा करता हूँ मैं निमेदन करता हूँ आपसे कि प्लीज उसकी आवास को सुनना शुरू करिये अपने जीवन से आलस को निका लिए कि और आए, अगर आप आलस से काम करते हैं नहीं मुझे प्रमेश्व का काम पहले करना है ये करने की देखिए आप शुरू करिए आपके जीवन में चेंजिज अपने आप आएंगे आपके जीवन में बदलाव अपने आप आएगा आज का वशन आपने करहन किया सबने करहन किया बोले इशो मसी की हाललुया